कौन क्या गाफिल शनाला बनवला मानूस त्याने का युगांचे दुख ओढ़ुन घेत ले आहे उरावर दीवाने खास की मैफिल में आप सभी खास महमानों का फिर एक बार खास अस्तिक्बाल बहुत बहुत स्वागत संदीब गुट्टे का प्यार भरा आदा मराथी गजल रसिकाना सप्रेम नमस्कार तसे सुस्ते बरे अस्वस्थ अस्ताना नको अस्वस्थ असने परवड़त नाहीं तो मित्रानों आज अपन मराठी गजल कारा निर्मिती कोलते यांची दर्जेदार आणी रुदस परशी मराठी शायरी या विश्यावर बॉल्डा रहुत तो दोस्तों मराठी शायरी का एपिसोड होने की वज़े से गुफ्त गो का सिलसला जो है वो दोनों जबानों में कायम रखेंगे याने मराठी में भी और हिंद्स्तानी जबान ले भी ताकि हिंदी उर्दू गालों को भी मराठी गजल का हुस्न और उसकी खूपसूरती और पता चल सकें तो दोस्तों सबसे पहले शायरा के बारे में मुख्तसर मालूमात और उसके बार उनके कुछ बहतरी अशायर दोस्तों निर्विती कोलते हैं इनका तालुक वैसे तो महाराष्ट के नाकपुर शहर से हैं यही उनका होम टाउन है लेकिन उनकी मोजुदा रिया जो है वो पुणे महाराष्ट की है एक तबील अर्से से निर्मिती कोलते बहतरी शायरी कर रही है और पुखता शेर कह रही है जोस्तों निर्मिती की गजले जो है वो मेरी नजर में दरसल उनकी जिन्दगी का आईना है उनका हर तजर्वा उनकी हर कश्मकश जो है वो उनके शेरों में पेश होती हुई नजर आती है अक्सर निर्मिती की गहरी सोच वाली असरदार शायरी पढ़ने सुनने वालों को अस्वस्थ और बेचेन कर देती है मेरी नजर में यही निर्मिती कोलते इनकी मराड़ी शायरी की खासियत भी है खुबी भी है और ताकत भी है तो दोस्तों जल्दी ही उनके कुछ चुनिंदा शायर को नजर डालते हैं तो मेत्रा नो निर्मिती कोलते इनकी दर्जेधार और परिपक्व अमराठी शायरी या तो न कहीं निवडक शेर भी तुम्चा समोराज पेश करना रहें तर आपन निर्मिती चा एका गजले चा तीन चार शरान पसुन या पी सोड़ ची सुरुवात करूएं गजल चा मतला है जरा सुर्गार लेली अन जराशी फाट लेली किती स्वपने तड़ाशी या मना चा ताच लेली आणि हाशेर भगा कधीची थामली आहे तुला भेटाव याला तुझा स्वपनात हली फार वर्दळ वाड लेली आणि हाशेर भगा जरा नाखूश यंदा वाटला का पावसाला धरेने मोसमी नजरा नजरपन तालेली आणि आता हाशेर भगा कुणाची साथ मागावी कशी आता कलेना मलातर सावली ही वाड ते कंटाल लेली आणि आता हे दोन उत्कृष्ट शर भगाए का दूसरा गजलेजें इथे कृष्टना तुझी माजी कहानी राहिली नहीं सक्या आता तुझी राधा दिवानी राहिली नहीं तिला स्वपनात ही कलते तुझा श्वासातली थर्थर रवानी बगाया मिस्रे मादे आणि याशेर मले तिला स्वपनात ही कलते तुझा श्वासात ली थर्थर तुला ती वाटते तीदकी अडानी राहिली नहीं अता निप्मिती कोलते यांचा हाँ एक उतकुर्श श्यर बगा चाहूल कुणाची लागत नहीं तरी ही दर्वाजा रात्रन दिवस कर करत अस्तो दर्वाजा रात्रन दिवस कर कर अगस्तो दोस्तों निर्मिती का अगला शेर पेश करने से पहले मुझे परवीन शाकिर का एक शेर याद आता है मैं सच कहूंगी वगर फिर भी हार जाहूंगी वो जूट बोलेगा और ला जवाब कर देगा तो दोस्तों इस मफ्हूम को निर्मिती कोलते ने अपने शेर में कितनी हुपसूरती से पेश किया है किती दा जिंकला बोलून खोटे तो किती दा हार ले एका खरया साथी अणि अता दिर्मिती कोलते यांच्या एका गजले चे दोन शेर रहा है फसून घेते मी स्वताला मला फसूने सोपे नहीं आभाडाला हाथ टेकता पाय रोवने सोपे नहीं आणि या पुर्चा शेरा मदे एक जेस्चर किती सुन्दर रित्या दिर्मिती माणला ये ते बड़ा पाहुना आहे घरी अंधार जर मंद थोड़ी वात केली पाहिजे अणि हा एक शेर भगा घे मिठी मारून त्याला एक दातू अंतरा चे काईदे धर्णया गोदर अन्तरा चे काईदे धर्णया गोदर मी दोन किनारे फक्त सांधते आहे मी दोन किनारे फक्त सांधते आहे अणि अता निर्मिती चे अजून दोन उतक्रश्च शेर तुमझे समाधते केजल जर्णया जन्म भर माझा सक्याला सपर्ष माझा टोसला आनि मी समझून होते की मुलायम साय मी पाथ माझी वेदनां चे बोस के संभार ते पाठ माजी वेदनांचे बोस के संभाड़ते अंतिला संभाड़नारी शांत गोगल गाय मी आता है दो तीन शेर बगा एक गजल चे निर्मितीचे नदी काठा वरी थोड़ी उथल जाली किती मग आसवांची धाव पड़ जाली अनि या पुच्चा शेर मदे मनजर कशिबगा के दिसंदर हैं उन्हे पाउस छेदुन धावली खाली तुझा नंतर रुतुन ची सर मिशल जाली अनि या शेर तुझा आधीस एते दार वाजवते तुझा आधीस एते दार वाजवते तुझी का सावली इतकी चपल जाली अनि आटा एक गजल चे है अजोन धोन शेर बगा निर्मिती चे प्रेम केले एवढा तर मान देव। आपलेया गोश्टीस शेवट चान देव। ही दिवैंची रोश्णाई बंद पाडू चांधनयाना समकनयाचे दान देव। मलावट तर माराठी शेरी मदी हाएक अचूता ख्याल दिर्मिती निया शेर मदे मान देवाड़ा हैं जो निश्यतस माराठी गजल्ल सम्रुद करना रहा हैं खुदा इसकर मीर तकी मीर साथ कहते हैं कि मुझको शायर न कहो मीर किस साहिब मैंने दर्द गम कितने किये जमा तो दिवान किया दोस्तों इस नजर से देखा जाए तो अच्छी शायरी के लिए सबसे पहली शर्त है दुखों से दोस्ती करना गमों से आशनाई करना तो इस तालुक से निर्मिती कोलते का ये बहतरी शेर देखिए दुखा है एवड़े तर मग लीना आणखी मी कोन ते सामान देऊ आणखी मी कोन ते सामान देऊ आणी वित्रानों एपी सोर्चा शेवती निर्मिती कोलते येंचा हाँ एक अति उत्ताम एक दर्जेदार शेर तुमचा समोर मी पेश करतो कोन त्या गाफिल शनाला बनवला मानूस त्याने का युगांचे दुख ओढ़ुन गेतले आहे उरावर का युगांचे दुख ओढ़ुन गेतले आहे उरावर तो मित्रानों हे होते कही निवड़क शेर निर्मिती कोलते येंचे तो दोस्तों मुझे उम्मीद है मराठी गजलकारा निर्मीती कोलते इनके चुनिंद आशार जो मैंने आपके सामने पेश किये आपको जरूर पसंद आये होंगे तो अगली मरतबा किसी और शायर या शायरा का कलाम लेकर मैं आपके सामने फिर हाजिर होता हूँ तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमसे चुड़े रहे बहुत बहुत शुक्रिया